Hello students, यह question आपके सामने, एक matrix दे रखा है, 2 by 2 order का, जिसका कोई भी element 0 के equal नहीं है, पर उस matrix का जो square है, वो identity matrix के बराबर है, साथे साथ जो small a है, वो कहा है कि वो sum of all the diagonal elements है, a का, और determinant of a आपका b के बराबर है, आपको इसकी value निकालने हैं, इस पूरी बात को अगर समझें, तो इसके लिए पहले आपको यह समझना पड़ेगा, कि a matrix यहाँ पर आपनी तरफ से हमें मानना पड़ेगा, तो मैं मान लेता हूँ, p, q, r, s, अब मैं क्या करता हूँ, a square निकालने के लिए, मुझे a को a से multiply करना पड़ेगा, तो यह p, q, r s यहाँ पर भी लिख दिया, और p, q, r, s यहाँ पर भी लिख दिया, अब इन दोनों को multiply करेंगे, तो आप खुद देखें, यहाँ पर आएगा p square plus q, यहाँ पर आएगा p square plus qr, यहाँ पर आएगा p q plus qs, यहाँ पर आएगा rb plus sr, और यहाँ पर आएगा हमारे पास क्या आएगा, यहाँ आएगा r q plus s square, ठीक होगे यहाँ तक, अब अगर आप देखें, तो आपको a square identity matrix के बराबर दी रखा है, तो यह जो a square है, यह 1001 के बराबर है, और यहाँ पर हमारे पास p square plus qr, नीचे r p plus sr, यहाँ पर p q plus qs, यहाँ r q plus s square है ना, अब दोनों को अगर मैं equal रखूं तो p square plus qr, जो है, 1 के equal आगया, r q plus s square, यह भी 1 के equal आगया, p q plus qs, जो है, वो 0 के equal हो गया, r p plus sr, यह भी 0 के equal, यह 0 के equal हो गया, यहाँ से क्या common आ रहा है, q और अंदर क्या बचेगा आपके पास, अंदर बचेगा p plus s है ना, equal to 0, यहाँ पर देखिए, यहाँ से r common आएगा, अंदर बचेगा p plus s equal to 0, देखो q तो 0 के equal हो नहीं सकता, तो इसका मतलब p plus s ही 0 के equal होगा, r तो 0 के equal हो नहीं सकता, इसका मतलब p plus s ही 0 के equal होगा, और गौर करें, p और s है क्या, वापस a matrix पे आएं, और p और s जो है a matrix के diagonal element है, है ना, तो इससे एक चीज़ पता लग गया, कि जो diagonal elements है, उनका sum कितना आ रहा है, 0, तो question में पढ़ेंगे, तो diagonal elements के sum को a नाम दिया है, तो a जो है p plus s के बराबर है, और p plus s हमारे पास 0 है, तो इसका मतलब diagonal elements जो sum है, वो 0 के बराबर आ गया है, अब आगे देखेंगे, तो अब आप यह देखें कि आपको a square दे रखा है i के, तो अगर मैं determinant निकाल लूँ, a square equal to i, तो यह 1 होगा, यह दियान रखना कि a square का determinant अगर 1 है, नहीं, यह नहीं, मतलब a square matrix का determinant या फिर determinant a का square, तो नों a की मतलब होते हैं, तो इसका मतलब हो गया, कि a square आपके पास 1, और a की value आपके पास plus minus 1, ठीक हो गया, अब हमारे पास यह किसके equal है, b की equal है, तो b की value plus minus 1 आ गई, और a की value मैंने नीचे proof करके बता दी, वो कितनी आरी 0, अब यह b की value यहाँ पर put करो, तो आपको पता लगेगा, कि आपके पास a की value 0 put करो, b की value plus minus 1, तो आपके पास overall answer कितना आएगा, 4 आएगा, तो यह जो fourth, first option है, वो हमारे answer से match करता है,